मानसून आते ही आई फ्लू की परेशानी काफ़ी बढ़ जाती है। इस बार भी बारिश काफ़ी हो रही है और हर जगह जल भराव है और ऊपर से ये आई फ्लू की बीमारी। आई फ्लू कोई नई बीमारी नहीं है, लेकिन इस बार मानसून में आई फ्लू काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। आई फ्लू को मेडिकल वर्ड्स में कंजक्टिवाइटिस भी बोलते हैं या इसको आम भाषा में आँख आना भी बोलते हैं। मानसून में नमी यानी मॉइस्चर बढ़ने की वजह से बैक्टीरिया की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा हो जाती है और बैक्टीरिया की ग्रोथ ज़्यादा होने की वजह से आई फ्लू का संक्रमण भी बढ़ जाता है। इस मानसून आई फ्लू का संक्रमण काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। बच्चों से लेकर बूढ़े तक सारी इसके चपेट में आ रहे हैं। आई फ्लू से संक्रमित होने पर आंखें लाल हो जाती है, उसमें खुजली होने लगती है और उसमें पानी आने लगता है और किसी किसी को आंखों में सूजन भी आ जाती है। इस मानसून में दिल्ली और अन्य राज्यों में आई फ्लू के काफ़ी मरीज़ देखे जा रहे हैं। यदि आपको या आपके परिवार के किसी सदस्य कंजंक्टिवाइटिस का संक्रमण हो गया है तो आपको कुछ बातों का ख्याल रखना पड़ेगा। इस वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगा कि आई फ्लू के संक्रमण से कैसे अपना बचाव करें। सबसे ज़रूरी बात कि प्रॉपर हाइजीन का ख्याल रखें और अपने हाथों को समय समय पर साबुन से धोते रहें। अपने हाथों को बिल्कुल अच्छी तरह से साबुन से धोएं। गंदे हाथों से अपनी आंखों को ना छुएं। अपने आंखों को रगड़े ना, रगड़ने से संक्रमण और ज़्यादा फैल जाता है और आपकी आंखें और लाल हो जाती है और इसमें दर्द भी हो सकता है। आंखों को साफ़ करने के लिए टिश्यू या रुमाल का इस्तेमाल करें। आंखों में पानी के छींटे मारें और इसे साफ़ पतले टॉवल से साफ़ करें। अपने कपड़ों को जैसे टॉवेल है, बेडशीट है, तकिया का खोल है, सबको अच्छे साफ़ से धोएं। अगर आपको कंजक्टिवाइटिस का संक्रमण हो गया है तो आप मेकअप ना करें। अपना बिस्तर, चादर, तकिया खोल बिल्कुल साफ़ रखें। अपनी पर्सनल चीज़ों का, तौलिए का या किसी कपड़े का शेयर ना करें। और अगर कंजक्टिवाइटिस की प्रॉब्लम आपको ज़्यादा परेशान कर रही है तो अपने डॉक्टर से मिलें और उनकी सलाह से कोई एंटीबायोटिक आई ड्रॉप का इस्तेमाल करें। तो इस तरह आप ये आई फ्लू की प्रॉब्लम से बच सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।